दोस्तों खैर आपने देखा कि किस तरह से पहलवानों के द्वारा यह दावा किया जा रहा था कि हम लोग जा करके जितने की जितने भी सारे मेडल जो कमाए हैं उन सभी मेडलों को जा कर के गंगा में अर्पित कर देंगे, गंगा में विसर्जन कर देंगे। लेकिन उन पहलवानों का जो मूड था वो बदल गया और अब ऐसा नहीं किया जाएगा। और ये सब सिर्फ और सिर्फ किया जा रहा है कि बृजभूषण सिंह के किसी भी तरीके से उन्हें पद से हटाया जाए तथा उन्हें उन पर अलग-अलग प्रकार से इल्ज़ाम लगाएंगे, जो कि आप भली भांति जानते हैं कि किस प्रकार से उस पर इल्ज़ाम लगाया गया है। और इसका कारण कुछ भी हो, लेकिन यह स्पष्ट तरीके से दिख रहा है कि इसका सिर्फ और सिर्फ यही कारण है कि उसे अध्यक्ष पद से हटा दिया जाए और अध्यक्ष पद पर जो आने वाला जो व्यक्ति है वो भी उन लोगों के सामने स्पष्ट तरीके से दिख रहा है कि जब ये इसे हटाया जाएगा तो अध्यक्ष पद के दावेदार किसे बनाया जाता जाएगा, ये भली भांति सभी पहलवानों को पता है। और यदि बृजभूषण सिंह को अध्यक्ष पद से हटा दिया गया और अगले व्यक्ति जिसके टारगेट में सभी लोग हैं और यदि उसे अध्यक्ष बना दिया गया तो hariyana के जितने भी pahalwan हैं वो डायरेक्ट जा कर के सीधे ओलंपिक खेलेंगे। और खैर आप भली भांति जानते हैं कि वहाँ से मेडल तो आने वाला है नहीं, लेकिन उन लोगों की तमन्ना पूरी हो जाएगी कि हाँ हम जा कर के ओलंपिक खेले हैं, भले वहाँ से फर्स्ट राउंड में ही हार करके वापस आ जाए। तो ऐसी राजनीति की जा रही है उन लोगों के द्वारा। और रही बात उन पहलवानों की, तो उन पहलवानों को जितना खेल में पैसा नहीं मिल पाता है, आज धरना करने पर उन लोगों को फंडिंग मिल रही है, उन लोगों को उतना पैसा मिल रहा है, क्योंकि एंटी बीजेपी जो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन लोगों के द्वारा उन्हें उकसाया जा रहा है, उन लोगों के द्वारा उन्हें पैसे दी जा रही है, खाने पीने के लिए जितने भी सुविधाएं हैं वो सारे के सारे सुविधा दी जा रही है। उन लोगों को रात में ठहरने के लिए फाइव स्टार होटल में कमरा बुक किया कराया जा रहा है और सारे के सारे फंडिंग के माध्यम से हो रही है। किसी प्रकार से उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। जिस प्रकार से लग्जरियस लाइफ वो लोग घर पर नहीं जीते हैं, जिस प्रकार से kusti के ट्रेनिंग के समय वो लोग लग्जरियस लाइफ नहीं जीते हैं, उतना लग्जरियस लाइफ आज वो लोग इस धरना प्रदर्शन के दौरान जी रहे हैं। और इसी का कारण है कि वो लोग अभी वापस जा नहीं रहे हैं और यही उन लोगों का डिमांड है कि जब तक उन्हें न्याय नहीं मिल जाए तब तक <clears throat> वो लोग वापस नहीं जाएंगे। लेकिन क्या यदि ऐसा ही होता रहा कि हम अपने मनपसंद के व्यक्ति को अध्यक्ष बनाने के लिए ऐसे संघर्ष करते रहें और भारत के जो इज्जत है, भारत के जो ओलंपिक लाने वाले जो लोग हैं उन्हें बिना कंपटीशन के भेज दिया जाए ओलंपिक में, तो क्या ये भारत के लिए अच्छा होगा? लेकिन बहुत सारे विपक्षों को ये मौका मिल चुका है कि आज उसके माध्यम से वो लोग बीजेपी से लड़ सके तथा मोदी को गलत बोल सके कि वो बीजेपी के सांसद होने के बाद बीजेपी के व्यक्ति बृजभूषण सिंह है, इसीलिए उसे प्रधानमंत्री के द्वारा कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा, उसे हटाया नहीं जा रहा है, जो कि बहुत ही गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन इन पहलवानों की मानसिकता कहाँ है और किन लोगों के बहकावे में आकर के लोग ऐसा काम कर रहे हैं जो कि अपनी जो प्रतिभा है उसे व्यर्थ ही नष्ट कर रहे हैं, तो उन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। और यदि उनके साथ ऐसा हुआ है, यौन उत्पीड़न हुआ है, तो और ये भी दावा किया जा रहा है कि हज़ारों लड़कियों के साथ बृजभूषण सिंह ने ऐसा किया है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता है ना कि आज चंद जो चार दस लोग हैं उन लोगों के द्वारा ही ऐसा इल्ज़ाम लगाया गया है। और यदि उन लड़कियों के साथ यदि ऐसा हुआ किया गया होता तो उन लोगों के द्वारा आज सामने आकर के यह कबूल किया जाता कि हम मेरे साथ भी हुआ है, मेरे साथ भी हुआ है, और हज़ार में दो चार सौ लड़कियां ज़रूर ही आ जाती और उन लोगों का ऐसा कबूलनामा होता। लेकिन आज तक कोई भी लड़की ऐसे नहीं निकली जो कि ऐसा दावा करती हो कि हमारे साथ बृजभूषण सिंह ने ऐसा किया है, जो कि बहुत ही गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। और इन लोगों को इस धरना प्रदर्शन से हट करके अपना खेल में जा करके फिर से ध्यान लगाना चाहिए और यही प्रयास करना चाहिए कि अगला अब ओलंपिक किस तरह से भारत में लाया जाए।